बच्चों आज में आपको GK Lesson 6 Parts of a Plant एक पौदे के भाग इसके बारे में बताऊंगे जैसे हमारा शरीर कई अंगों से मिलकर बनाए ठीक उसी प्रकार एक पौदा भी कई भागों से मिलकर बनाए तो आईए अब हम इसके बारे में पढ़ते हैं और समझते हैं GK Lesson 6 Parts of a Plant एक पौदे के भाग Look at the picture of a plant given below इस picture को देखो वेटा यहां एक पौदा दिया गया है पौदे की picture दी गई है एक चित्र दिया गया है Observe its different parts and complete the blanks आपको बड़े दियान से देखकर निरिक्षन करना है और इसके फिलिंदा ब्लैंक जो हैं रिक्तिस्थान पूरे करनी है बच्चों जैसे हमारा एक शरीर अमारी बौडी कई अंगों से मिलकर बनी होती है इसी प्रकार से ये पौदा कई भागों से मिलकर बना होता है और हर भाग इसका बहुत ही महत्रपून हिस्सा होता है जैसे हमारा शरीर एक अंग के बिना अधूरा होता है तो ये भी किसी भाग के ना होने से अधूरा रहता है इसलिए इसके भी भाग उत्रे ही जरूरी है जितने हमारे शरीर के लिए अंग जरूरी है तो देखें I am a plant full of leaves मैं एक पोदा हूँ जो बिटा देखो leaves वने पत्तियों जो पत्तियों से बरा हुआ हूँ यह देखो पेर जो पोदा है पत्तियों से बरा हुआ है My roots grow under the grounds Roots means होता है जड मेरी जडें जमीन के अंदर है जो जड होती है वो जमीन के अंदर होती है My stamp holds me straight stamp होता है जो जड है वो तना सीधा खड़ा रखता है यह देखी यह है stamp कि तना सारा जो सीधा खड़ा है My flowers are colorful and scanted तो मेरे फूल मेरे फूल रंग भी रंगे हैं और scented खुश्मूदार हैं सुगंदीत हैं जिसको आप बोलते हैं माई शीट्स मेरे बीज ग्रो इंसाइड दा फूरूट मेरे बीज फुलों के अंदर हैं यू लाइक टू इट माई फूरूट आप मेरे फुल खाना पसंद करते हैं बच्चों इस पौधे की पिक्चर साप अपने फेयर नॉट्बुक में ए फॉर्ट साइड शीट को पेस्ट करकर उस पी बनाएंगे और उसमें विबिन पार्ट ये जो इसके विबिन अंग है इसको आप शो करेंगे इसके बारे में आप लिखेंगे और इसी प्रकार से आपने बनाना है जिस प्रकार से ये आपकी इसमें पिक्चर से में दिया गया है इस बुक्स में दिया गया है